hare krishna. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवै नमः। श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। hare krishna hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांता राधाकांत नमोस्तुते। तप्ता कंचन गौरंगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानो सुत देवी प्रणामामि हरिप्रिया। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंदा। hare krishna hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। hare krishna. कृष्ण कृपा से आज हमें फिर सत्संग करने का सुअवसर प्राप्त हुआ। जैसे कि कल मैं एक श्लोक पढ़ रहा था, आपको याद ही होगा, चौथे अध्याय का नवा श्लोक। ये श्लोक बड़ा अद्भुत है। कृष्ण कहते हैं, जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्वतः त्यक्ता पुनर्जन्म समय त्यक्त्वा पुनर्जन्म नायति सोमत अर्जुन। जो मेरे जन्म और कर्मों की दिव्य प्रकृति को जानता है, हे अर्जुन, त्यक्त्वा देहन देहम पुनर्जन्म, शरीर छोड़ने के बाद उसका दूसरा जन्म नहीं होता है, बल्कि वो मेरे सनातन धाम को प्राप्त होता है। मेरी माताओं बहनों मित्रों सज्जनों, इतना जान लेना कि कृष्ण के जन्म और कृष्ण के कर्म दोनों दिव्य हैं।
इतना सिर्फ इतना मन में ये विश्वास रखना कि कृष्ण के जन्म और कर्म दोनों दिव्य हैं, इतना मन में भाव आकर इस बात पे विश्वास आ जाना, जन्म नहीं होगा आपका दूसरा। दुर्भाग्य की बात यह है कि आज के युग में भगवान श्री कृष्ण को लोगों ने अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार समझा है। और आप तो जानते ही हैं कि हर एक इंसान की बुद्धि एक जैसी नहीं होती है। जैसी जिनकी बुद्धि वो वैसा अर्थ है, जिसके पास थोड़ा हो वो बहुत कहाँ से लाए। जिनकी जैसी बुद्धि वो ऐसा अर्थ है। मेरी माता बहनों मित्रों, हर एक इंसान अपनी बुद्धि के अनुसार कृष्ण के विषय सोचता है। कोई कृष्ण को क्या समझता है, कोई कृष्ण को क्या समझता है, कोई कृष्ण को क्या समझता है। और कुछ तो इतने गिरे हुए लोग होते हैं, उनकी बुद्धि इतनी भ्रष्ट हो चुकी होती है कि उनकी सोच इतनी घटिया होती है कि कॉलेज में अगर एक लड़का चार लड़कियों के साथ खड़ा हो तो सीधा कहते हैं, क्यों भाई ये कौन सी रासलीला हो रही है? क्योंकि उनकी बुद्धि घटिया बुद्धि होती है। कहाँ कृष्ण की पावन रासलीला और कहाँ ये दुर्बुद्धि के लोग। कृष्ण ने ऐसे ही लोगों के लिए स्पष्ट कहा, अवजानंतो माम भूत महेश्वर माम अवजानंतो माम मूढ़ मनुष्यम तेनुमाश्रितम परम भावम अजानंतो मम भूत महेश्वरम। के जो मूढ़ बुद्धि के लोग होते हैं वो मेरे जन्मों के विषय और मेरे लीलाओं के विषय नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि उनकी बुद्धि कैसी मूढ़ता से ढकी हुई, इसलिए वो नहीं समझ पाते हैं कि मेरे जन्म और कर्म दिव्य है। मेरी माताओं बहनों मित्रों, जब हमारे जीवन में हरि कृपा से कोई सामर्थ्य सदगुरु का प्रवेश हो जाता है, वो सामर्थ्य सदगुरु जो हमें कृष्ण की लीलाओं की वास्तविकता समझाते हैं कि कृष्ण की लीलाएं अमोघ हैं, कृष्ण की लीलाएं अच्युत हैं, कृष्ण की लीलाएं इंद्रियों से परे हैं, कृष्ण की लीलाएं हमारी सोच से परे हैं, कृष्ण की लीलाएं परम पवित्र है।
और जब हमारी बुद्धि इस प्रकार से कृष्ण की लीलाओं की वास्तविकता को जान लेती है और हमारा पूरा विश्वास कृष्ण की इन लीलाओं को ये समझने पे आ जाता है कि कृष्ण की लीलाएँ दिव्य हैं, तो पता है कृष्ण क्या कहते हैं? पुनर्जन्म, दूसरा जन्म नहीं होगा, ये मेरा मत है अर्जुन। पुनर्जन्म नहीं होगा, दूसरा जन्म नहीं होगा, ये मेरा मत है, कृष्ण कहते हैं। इसलिए आप सबों का ये परम कर्तव्य है कि जब भी भागवत पढ़े, please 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 Krishna की लीलाओं को अपनी बुद्धि से मत समझिएगा, क्योंकि हमारी बुद्धि तो सीमित है, हमारी बुद्धि वास्तविकता को नहीं समझ सकती है। आज इंसान की ऐसी बुद्धि खराब हो चुकी है कि अगर रास्ते में सगे बहन भाई भी चाहते हो और हम अनजाने हो तो हम उनके लिए कुछ भी सोचने लगते हैं। हमारी बुद्धि तो इंसान की आज तक इस हद तक नेगेटिव हो चुकी है। सच को जाने बिना हम कुछ भी सोच लेते हैं, वास्तविकता को जाने बिना हमारे कुछ भी मन में विचार आने लगते हैं। और याद रखना, हमारी जैसे बुद्धि सोचती है वो कानों देखा, आँखों, कानों देखा, कानों सुना और आँखों देखा सत्य नहीं हो सकता। जरूरी नहीं कि हमारी जो आँख देखती है वैसा ही हो, जरूरी नहीं कि जैसे हमारे कान सुनते हैं वैसा ही हो, और जैसा नहीं है कि जैसे हमारी बुद्धि सोचती है वैसा ही हो। कृष्ण की लीला जैसे हमें लगती है वैसे नहीं है मेरी माताओं बहनों मित्रों। कृष्ण की लीला परम पवित्र है। आज के इंसान को जैसे लीला लगती है ना, ऐसे नहीं है। आज का इंसान किस हद तक जा सकता है कि कृष्ण की लीलाओं पे एक गाना आपने सुना होगा, किस हद तक उसकी बुद्धि नष्ट हो सकती है कि लिखा है गाना किसी ने कि वो करे तो लीला और हम करे तो करेक्टर ढीला। आपने ये गाना कभी सुना होगा। आप सोचो इंसान कहाँ तक जा सकता है, कितना नेगेटिव हो सकता है, कितनी उसकी सोच घटिया हो सकती है, जबकि भगवान की लीलाएँ तो परम पवित्र है और कृष्ण परम ईश्वर है। मेरी माताओं बहनों मित्रों, मैंने पहले ही कहा, जरूरी नहीं कि जो हमारी आँख देखती हो वैसा ही हो, और जरूरी नहीं कि जैसे हमारे कान सुनते हैं वैसा ही हो। मैं आपको एक छोटी सी घटना सुनाता हूं, तब आपको समझ आएगा। एक राजा था, वो राजा किसी दूसरे प्रदेश में गया था कुछ दिनों के लिए, दो चार दिनों के लिए बाहर गया हुआ था। ये कथा समझने वाली है कि ज़रूरी नहीं कि जो हमारी आंख देखे वैसा ही हो, और ज़रूरी नहीं कि जो हमारे कान सुने वैसा हो, और ज़रूरी नहीं कि जैसे हमारी बुद्धि सोचती हो वैसा ही हो। मैं कृष्ण लीला के संदर्भ में समझा रहा हूँ कि जैसे हमें कृष्ण लीला दिखती है वैसे नहीं है। हमें सामर्थ्य सदगुरु से समझनी पड़ेगी, महापुरुष से समझ पड़ेगी, प्रेम करने वाले वैष्णवों से समझनी पड़ेगी। तो राजा था, वो राजा किसी दूसरे शहर गया हुआ था। पीछे से राजा के महल में नवरात्रि के दिन थे, तो रामलीला का आयोजन हो रहा था। उस रामलीला में जो राजा की बेटी थी वो एक पुरुष के रोल कर रही थी, पुरुष का पात्र कर रही थी। तो राजा की बेटी ने दाढ़ी लगाई थी, मूछें लगाई थी और सर पे बड़ा पगड़ी पहन रखी थी और पुरुष का वेश पहन रखा था। तो दिखने में वो पुरुष ही लग रही थी। रामलीला बहुत देर तक चलती रही। जब रामलीला रात को देर तक चली और समाप्त हुई, तब राजा की बेटी जो कि पुरुष के वेश में थी उसको कायरता आ गई और उसने सोचा कि अब मैं ये वेश कपड़े नहीं बदलती हूँ, ऐसे ही पुरुष के ही कपड़ों में अपनी माँ के कमरे में जाके सो गई। एक तरफ रानी सोई थी और एक तरफ वो लड़की, लेकिन पुरुष का वेश पहन रखा था, ऐसे सो गई। अचानक राजा आ गया। उस समय उस रूम में, उस कमरे में, उस कक्ष में थी, थोड़ी सी हल्के दिए जल रहे थे तो साफ दिख नहीं रहा था। जब राजा उस कक्ष में प्रवेश करता है तो घरवाली जहां सोई है उसके बिस्तर पे उसकी जगह कोई दूसरा पुरुष सोया हुआ है। राजा को काटो तो खून नहीं। ओहो, मेरे बाहर जाने से मेरे कमरे में कोई दूसरा पुरुष सोता है, ये सोच के ही राजा के तन बदन में आग लग गई। और राजा ने मन में सोचा, मैं अपनी रानी और इस पुरुष का दोनों का ही हत्या कर देता हूं। ये सोचकर उसने तलवार निकाली।
ये सोच के तलवार निकाली और जैसे ही वार करने लगा कि दोनों को ही मार दूं, तब राजा को अपने गुरु के वचन याद आए, वचन याद आ गए कि बेटा कभी-कभी वास्तविकता को समझने में हम गलती करते हैं। क्यों कि हमारी जो आंख देखती है और कान सुनते हैं, जरूरी नहीं कि वो सही हो। क्यों कि हमारी आंखों देखा और कानों सुना और बुद्धि का सोचा गलत हो सकता है। ये सोच के राजा अपने गुरु के वचनों को याद करके एक मिनट के लिए रुक गया। सोचा पहले देख लूं ये पुरुष है कौन, बाद में मारूंगा। अपने गुरु के वचन याद आ गए कि कभी-कभी आंखों देखा और कानों सुना भी गलत होता है, इसलिए जल्द ही फैसला मत करो कोई भी, सोच समझ के फैसला करना। ये सोच के राजा ने अपनी तलवार से वो जो पुरुष के वेश में उसकी बेटी सोई थी उसकी पगड़ी को हटाया ताकि देखूं ये कौन पुरुष है। ऐसे में बेटी डर के उठ गई, हड़बड़ा के उठ गई। जब हड़बड़ाया तो उसकी पगड़ी खुल गई, उसके बाल खुल गए और अपने पिता को सामने खड़ा देख के कहती पिताजी। ऐसे में रानी भी उठ गई। ओहो हो हो, राजा के पांव के नीचे से जमीन निकल गई कि अभी मैं अपनी गलतफहमी के कारण अपनी बेटी और अपनी पत्नी को, निर्दोषों को मार डालता था और बाद में जब मुझे सच पता पड़ता तब बहुत पछतावा होता था। धन्य है मेरे गुरु के शब्द जिन्होंने मुझे एक बहुत बड़े अनर्थ करने से बचा दिया। देखा, जरूरी नहीं है कि कभी हमारी जो आंख देखती है वो सही हो, जरूरी नहीं कि जो हमारे कान सुनते वो सही हो, और जरूरी नहीं है कि जो हमारी बुद्धि सोचती वो सही हो। इसी तरह से हमारी बुद्धि जो कृष्ण लीला के विषय सोचती है, मेरी माता बहनों मित्रों, कृष्ण की लीला ऐसी नहीं है। आप सोचिए, यही कृष्ण की लीला और यही भागवत सुनकर राजा परीक्षित सतगति को पा गया और यही भागवत सुनाकर शुकदेव महाराज परम गति को पा गए। आप कभी सोचिए, राजा परीक्षित मरणासन पे मृत्यु के नजदीक थे और शुकदेव महाराज एक परम सिद्ध अवस्था में, दोनों कितने ऊंच कोटि के महात्मा होंगे और ऊंच कोटि के महात्मा ही कृष्ण लीला को समझा सकते और समझ सकते हैं। प्लीज, आज के युग में जिस वातावरण में हमें कृष्ण को समझाया जा रहा है, कृष्ण ऐसे नहीं है, ना ही कृष्ण की लीला ऐसी है। जबकि खुद कृष्ण कहते हैं, ये मेरी लीलाएं सुनकर तुम्हारा दूसरा जन्म नहीं होगा। बस ये समझ लेना मेरी लीलाएं कैसी हैं, जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः। ये इसको जो वास्तविकता से जान लेता है उसका दूसरा जन्म कभी नहीं होता है। मेरी माता बहनों मित्रों, ये परम सत्य है, कृष्ण की लीला है। आप बड़े प्रेम से सुनिए, किसी संत के मार्गदर्शन में प्रेम से पढ़िए, किसी संत के मार्गदर्शन में, अपने गुरु महाराज के मार्गदर्शन पे अपनी बुद्धि से मत समझिएगा, नहीं तो भ्रमित हो जाएंगे। इसलिए लोगों की बातों पे मत आइएगा, क्योंकि लोग अपनी अपनी बुद्धि से कृष्ण के विषय सोचते हैं। हमें शास्त्र, गुरु, साधु के अनुसार कृष्ण को समझना है और कृष्ण परम ईश्वर है। कृष्णस्तु भगवान स्वयं। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग भागवत पढ़ेंगे, लेकिन ये सोच के कि कृष्ण की लीला है परम पवित्र है, इन लीलाओं को सुनकर मोक्ष प्राप्त हो जाता है। मेरी माताओं बहनों मित्रों, भगवान श्री कृष्ण आप सबों को खुश रखे, आप सब तंदुरुस्त रखो, स्वस्थ रहो, सुखी रहो। इसी मनोकामना पे आज की सत्संग को मैं विराम देता हूँ। जय जय राधे, जय जय श्री राधे।